Three, two, one, go.
नमस्कार, आइए आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aakash lecture में। और आज हम जैसे कि देख रहे थे अपन क्लास ट्वेल्थ चल रहे थे, उसमें आज हम कुछ वॉल्यूम को बढ़ा कर लाए हैं। उसमें हम जो आर्तव चक्र होता है और निषेचन होता है उसकी क्रियाओं को, उनके प्रवस्थाओं को इस लेक्चर में देखेंगे। आप सभी से हमारा निवेदन है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारे लाइव एंड अपलोड जो वीडियो हैं वो आप तक सीधे पहुंचती रहेंगी बिना किसी रुकावट के। और आप हमें Telegram group पे या फिर हमारे चैनल चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ टेलीग्राम पे या हमारे फेसबुक पेज पर भी आप पहुँच सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर आपको सारे पीडीएफ और सारे वीडियो मिल जाएंगी। तो आइए शुरुआत करते हैं हम आज आज के अपने लेक्चर की। तो आज के लिए हम सबसे पहला जो क्वेश्चंस लाए हैं वो ये है, इनको ऐसा कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा, जिससे आपको कोई गड़बड़ी ना हो। ठीक है, सही है, ये हमारा लोगो है, आप इसको देख सकते हैं। चलो ठीक है, अब आ जाता है रजोधर्म या आर्तव चक्र होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है जिसे माहवारी बोलते हैं। ये क्या होता है इसके बारे में हमें सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलने वाली है आज। तो बिना रुके आप बिना पुश किए वीडियो को देखते रहें, ना स्किप करें ना कुछ करें, बिल्कुल लॉन्ग टाइम तक ये चलता रहेगा, आप इसको चलाते रहें बिना कुछ रुकावट के। ठीक है, बहुत ये इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट होता है, आप इसको देखें। तो सबसे पहले हम इसमें ये वाला ले लेते हैं, चलो ठीक है। सबसे पहले देखते हैं रजोधर्म या आर्तव चक्र। क्या देखते हैं? रजोधर्म या आर्तव चक्र देखेंगे हम। क्या देखेंगे? रजोधर्म या आर्तव मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है ये, इसी को देखेंगे हम। क्या होता है? स्तनधारी वर्ग के गण प्राइमेट जो होता है, गण प्राइमेटा होता है, स्तनधारी वर्ग का जो गण प्राइमेटा होता है, जिसमें क्या आते हैं? बंदर आते हैं, कपी आते हैं और हम खुद मनुष्य खुद आते हैं। इसमें इसमें शामिल हैं कि मादा का जनन चक्र जो होता है वो किस प्रकार का होता है? आर्तव चक्र का। इनको हम कह सकते हैं ये प्राइमेट्स होते हैं। जो प्राइमेट्स होते हैं उनमें किस प्रकार का होता है? उनमें जो होता है वो आर्तव चक्र पाया जाता है। और हमने जो इसके पहले जो पार्ट पहला देखा था उसमें हमने देखा था क्या? आर्तव चक्र और मध्य चक्र। तो मध्य चक्र किसमें पाया जाता है? नॉन प्राइमेट में। और आर्तव चक्र किसमें पाया जाता है? प्राइमेट्स में। ये तो हम जानते हैं।
अब आ जाता है स्त्री में आर्तव चक्र की जो क्रियाएं होती हैं, ये थोड़ा गलत हो गया, क्या की क्रियाएं 28 से 29 दिनों बाद दोहराया जाता है। इसकी जो क्रियाएं होती हैं, इसकी क्रिया क्रियाएं होती हैं जो वो 28 से 29 दिनों में क्या हो जाती हैं, दोहराई जाती हैं। मतलब ये पुनः से रिपीट होता है ये चक्र 28 से 29 दिन में, ठीक है। अब आ जाता है तथा एक आर्तव चक्र से दूसरे आर्तव चक्र तक की घटनाओं का यह चक्र ऋतुस्राव चक्र कहलाता है। एक घटना से जो शुरुआत हुई उसका जो अंत होगा उस तक का जो समय होता है वो एक का होता है आर्तव चक्र होता है। एक ऋतुस्राव वो क्या होता है, चक्र होता है। जैसे हम कहते हैं अरे एक ऋतुस्राव चक्र बोलते हैं या माहवारी चक्र बोलते हैं या मासिक चक्र बोलते हैं या रजोधर्म कहलाता है। तो इस क्या होता है, प्रथम आर्तव चक्र जो होता है वो किशोर अवस्था से प्रारंभ होता है। किशोर अवस्था आप इसको मान सकते हैं बारह तेरह, जो मैक्सिमम मानते हैं बारह तेरह एज होती है, बारह तेरह वर्ष की ईयर्स की जो एज होती है उससे मानते हैं, ठीक है, इसका प्रारंभ, लेकिन उससे पहले भी ये हो सकता है। अब आ जाता है प्रथम आर्तव चक्र किशोर अवस्था में प्रारंभ होता है तथा रजोदर्शन या मैसे मैनार कहते हैं। जब इसे जब प्रारंभ होता है तब इसे क्या कहते हैं, रजोदर्शन कहेंगे या मैनार कहेंगे। ये दोनों इम्पोर्टेंट शब्द हैं दोनों, इनको आप याद रखें। उनको क्या कहेंगे, मैनार कहेंगे या फिर क्या कहेंगे, रजोदर्शन कहेंगे इन चीज़ों को, ठीक है, जब ये प्रारंभ होता है, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा जो क्या आएगा वो ये कह रहा है क्या होता है आर्तव चक्र। क्वेश्चन टाइप का आएगा कि क्या होता है ये आर्तव चक्र, इसमें क्या होता है ये बताना है हमको। तो देखिए करते हैं शुरुआत। स्त्रियों में प्रति माह हैगा, ये माह प्रति माह नहीं है, प्रति माह है। क्या आएगा, प्रति माह है। स्त्रियों में जो प्रति माह है, प्रति माह है, दिख नहीं रहा है, कोई नहीं कोई नहीं, हम इसी को ले लेते हैं। दिख रहा है, दिख तो रहा है, चलो ठीक है। क्या होता है, प्रति माह है, हम यहाँ लिख देते हैं यार, वो हैगा प्रति माह है, यानी प्रत्येक माह के हिसाब से चलता है, ठीक है। प्रति माह है, केवल एक ही अंडे का निर्माण होता है, एक माह के अंदर केवल एक अंडे का निर्माण होता है। यह अंडकोशिका अंड उत्सर्ग के बाद अंडवाहिनी, जो अंडवाहिनी होती है, अंडवाहिनी में निश्चित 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 नहीं है, ये ये भी गलत लिखा है यहाँ, ये लिखने वाले कर देते हैं। क्या है, निश्चित नहीं है, निषेचित, क्या होता है, निषेचित होता है, ठीक है।
क्या होता है, निषेचित होने का, निषेचित हो, निश्चित होने का नहीं, निषेचित होने का इंतजार करती है। जो अपनी अंडवाहिनी में जो अंडोत्सर्ग अंड कोशिका होती है वो निषेचित होने का क्या करती है, ए, मतलब निषेचित होने का इंतजार करती है। मतलब कोई शुक्राणु आ उसको निषेचित करे, उसका वो क्या करती है, इंतजार करती है, उसका वो वेट करती है। ठीक है, अब देखते हैं प्रोजेस्टेरोन के इस तरह के कारण अपेक्षित गर्भधारण को दृष्टिगत रखते हुए गर्भाशय व अन्नवाह अन्य वाहिनी, जो अहन वाहन की नीतियाँ होती हैं, वाहिनी की जो नीतियाँ होती हैं उनमें परिवर्तन हो जाती हैं। उसमें जैसे गर्भधारण जैसी जो सब क्रियाएँ होती हैं इसी के कारण से ही हो जाती हैं। तथा विकास में मदद हो, अंड के निषेचित न होने पर मोटी, यदि इसमें अंड निषेचित नहीं होता तो इसमें क्या होती है, मोटी गर्भाशयी एंडोमेट्रियम स्तर, जो एंडोमेट्रियम स्तर होता है वो मोटी गर्भाशयी एंडोमेट्रियम स्तर को बनाए रखने का कोई औचित्य ही नहीं होता। अगर उसमें निषेचन नहीं होगा तो जो एंडोमेट्रियम है गर्भाशयी उसको बनाने का उसमें कोई औचित्य नहीं होता, उसका कोई मतलब ही नहीं होता। जब निषेचन ही नहीं हो रहा है तो उसका कोई क्या नहीं होता, मतलब नहीं होता। ठीक है, मतलब नहीं होता या उसका कोई औचित्य नहीं होता। अतः प्रोजेस्टेरोन के स्तर में कमी के कारण तंत्रिकीय विधि को बनाए रखना संभव नहीं होता। मतलब तंत्रिकीय नहीं हैगा यहाँ, ये आर्तव चक्र को क्या होता है, ये बनाए नहीं रखता है और उसको ख़त्म कर देता है। किसको, आर्तव चक्र को। ठीक है, इसको आप देख सकते हैं, ये आर्तव चक्र को, इसको मतलब तंत्रिकी विधि द्वारा इसको बना रखना इसके लिए वो नहीं होता है, इसको वो क्या कर देता है, खत्म कर देता है। मतलब वो आर्थिक चक्र में जो स्त्रावी अवस्था होता है उसको ये प्रेरित कर देता है। ठीक है, <clears throat> तो इसमें ये होता है, मतलब जी स्त्राव जो अवस्था होती है या जो, जो आर्तव चक्र होता है वो किसके कारण होता है, तो वो होता है प्रोजेस्टेरोन के स्तर में कमी के कारण। ये क्वेश्चन NEET में बन चुका है <clears throat> और बोर्ड में भी ये क्वेश्चन बन चुका है। इतनी जो लाइंस हैं जिसको हमने अंडरलाइन कर दिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यानी प्रोजेस्टेरोन के स्तर में कमी के कारण क्या होता है, जो आर्तव चक्र होता है वो किसके कारण होता है, वो होता है प्रोजेस्टेरोन के स्तर में कमी के कारण आर्तव चक्र होता है। ठीक है, इतना याद रखिए आप, इसके कारण से होता है आर्तव चक्र। अब देखेंगे हम इसका, इसमें हैगा आर्तव चक्र की प्र-, प्रवस्थाएं। अच्छा, इसमें कुछ प्रवस्थाएं होती हैं, उनको हम प्रवस्थाएं देखेंगे। ये जो प्रवस्थाएं होती हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आप इनको ज़रूर से ज़रूर देखें। ठीक है, आप जहाँ से भी पढ़ते हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि आप हमारे चैनल से पढ़ें, आप जहाँ से भी पढ़ते हैं इन अवस्थाओं को ज़रूर देखें। ठीक है, <clears throat> लेकिन आप हमारे यहाँ से देखते हैं तो बहुत अच्छा होता है, हम आपको थैंक यू बोलेंगे, ठीक है। आप बोलेंगे आर्तव चक्र की जो प्रावस्थाएं होती हैं वो देखिए, आर्तव चक्र का जो प्रारंभिक प्रारंभ या आर्तव अवस्था, इसका प्रारंभ कहाँ से होता है? आर्तव जो अवस्था होती है वही इसका क्या होता है, प्रारंभ होता है, या ऋतु स्राव से होता है। <clears throat> इसका प्रारंभ आर्तव अवस्था या ऋतु स्राव अवस्था से इसका प्रारंभ होता है। ये इसकी दोनों क्या होती हैं, एक जो होती है इसके दो नाम होते हैं, या इसे बोलेंगे ऋतु स्राव अवस्था या फिर बोलेंगे आर्तव अवस्था। यहाँ से क्या होता है, आर्तव चक्र का प्रारंभ होता है, यहाँ से शुरू होता है आर्तव चक्र, ठीक है। <clears throat> अब ये जो अवस्था होती है, जो आर्तव अवस्था होती है या ऋतु स्राव अवस्था होती है, ये दो तीन से पाँच दिन की होती है। ये तीन से कितने दिन की होती है, पाँच दिन में, तीन से पाँच दिन के अंतर। ये तीन दिन की भी हो सकती है, चार दिन की हो सकती है और मैक्सिमम पाँच दिन की भी ये हो सकती है। तीन से कम नहीं होती और पाँच से ये ज़्यादा नहीं होती, ठीक है। ये तो हो गया इसका। अब आप देखेंगे कि आंतरिक, अब क्या आएगा, इस ऋतु स्राव, इस ऋतु इस, इस ऋतु स्राव स्तर तरह का गर्भाशय के अंदर जो ऋतु स्राव होता है वो गर्भाशय के आंतरिक स्तर, जिसे स्तर को क्या बोलते हैं हम, एंडोमेट्रियम बोलते हैं, कि कोशिकाओं व रक्त की कमी। इसमें एंडोमेट्रियम जो, जो एंडोमेट्रियम कोशिकाएं होती हैं, इसमें जो एंडोमेट्रियम का, जो कोशिकाएं होती हैं उसमें या रक्त की कमी, या एंडोमेट्रियम जो कोशिकाएं होती हैं उसमें कमी, या फिर रक्त की कमी, इसकी कमी हो सकती है, या फिर रक्त की कमी में जो टूट फूट होती है, इसमें क्या होती है, टूट फूट हो जाती है। इसमें टूट फूट होकर वो इस वो योनि मार्ग से जो टूट फूट है वो बाहर निकल जाती है। इसको हम आर्तव चक्र की आर्तव प्रवस्था कहते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं टूटी फूटी कोशिकाएं योनि मार्ग से बाहर आती हैं। कहाँ आती हैं? ये योनि मार्ग से बाहर आती हैं, ये योनि मार्ग से बाहर आती हैं। ये योनि मार्ग से कहाँ आती हैं? टूटी फूटी जो कोशिकाएं होती हैं, रक्त में कम कमी के कारण जो टूटी फूटी या एंडोमेट्रियम के कारण जो होती हैं, प्रोजेस्ट्रो प्रोजेस्टेरोन के स्तर में गिर जाने के कारण जो इसमें टूट फूट हो जाती है, उससे जो क्या होती हैं कोशिकाएं जो टूटी फूटी होती हैं वो योनि मार्ग से कहाँ आती हैं? बाहर आती हैं, योनि मार्ग से वो बाहर आ जाती हैं, ठीक है। अब आता है ऋतु स्राव तभी होता है, ये ऋतु स्राव जो होता है वो कब होता है? तभी होता है जब मुक्त अंड जो होता है वो निषेचित नहीं होता। अगर अंड निषेचित हो जाएगा तब ये अवस्था इसमें आएगी ही नहीं। यदि अंड निषेचित हो जाएगा तो ये अवस्था नहीं होगी, ये अवस्था नहीं होगी, उसमें क्या हो जाएगा, भ्रूण बनना प्रारंभ हो जाएगा। और ये अवस्था उसमें कोई भी ऋतु स्राव की जो आर्तव चक्र की कोई भी अवस्था उसमें नहीं होती है यदि निषेचित अंड हो जाता है तो। यदि वो निषेचित नहीं होता तो उसमें सारी की सारी अवस्थाएं इसमें होती हैं, ठीक है।
क्या होता है, जब मुक्त अंड निषेचित नहीं होता तब ये अवस्थाएं होती हैं। अब हम देखते हैं इसकी ये तो पहली अवस्था हो गई, ये तीन से पाँच दिन चलती है। इसमें क्या होता है, जो एंडोमेट्रियम होता है, आंतरिक गर्भाशय का आंतरिक इस तरह एंडोमेट्रियम या रक्त में कमी के कारण जो टूट फूट हो जाती है वो योनि मार्ग से बाहर निकल जाती है, जो कोशिकाएं टूट फूट जाती हैं, ये मृत जो होती क्या बोलते हैं उसको, मृत कोशिकाएं यानी पस सेल बोलते हैं। इससे पस सेल जो होती हैं वो बाहर निकलती हैं। पस सेल अंग्रेजी वर्ड है, आप समझ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ आ जाते हैं हम, यहाँ पर यहाँ क्या कह रहा है, ये पुटकीय प्रवस्था कह रहा है। कौन सी अवस्था हो गई, ये दूसरी अवस्था होती है जिसे हम पुटकीय प्रवस्था कहते हैं। पुटकीय प्रवस्था में क्या होता है वो देखिए आप, ये पुटकीय प्रवस्था, तो पुटकीय प्रवस्था में जो होता है वो आप देखेंगे। इस अवस्था, इस अवस्था में ये अवस्था कितने दिन की होती है भाई, दस से बारह दिन की अवस्था कौन सी होती है, पुटकीय अवस्था। आप सारी अवस्थाओं को देख लीजिए। पहली थी स्रावी अवस्था, स्रावी अवस्था कितने दिन की थी, स्रावी अवस्था तीन से पाँच दिन की थी, या तीन से लेकर वो पाँच दिन तक चलती है, मिनिमम तीन दिन या मैक्सिमम बोलेंगे हम उसको कितने दिन, मैक्सिमम उसको हम बोल सकते हैं पाँच दिन तक हो सकती है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। अब आप देख सकते हैं, ठीक है। अब जो को, कौन सी होती है, जो पुटकीय अवस्था होती है वो दस से बारह दिन तक की अवस्था होती है, दस से बारह दिन तक की अवस्था होती है, दस से बारह दिन तक की ये क्या होती है, अवस्था होती है, दस से बारह दिन तक। इसी अवस्था में निषेचन अधिकतर होता है। जो अवस्था होती है यही, इसी अवस्था में अधिकतर क्या होता है, निषेचन होता है। इसी जो अवस्था होती है इसी में ही जो निषेचन अधिकतम होता है, ठीक है, इसमें अधिकतम संभावना होती है निषेचन होने की। अब इसमें देखेंगे जो आर्तव अवस्थाओं के तुरंत बाद, वो था नहीं जो हम आगे पढ़ेंगे, जो उसमें जनसंख्या नियंत्रण वाला जो पार्ट है ना अपना अध्याय चार, उसमें हम पढ़ेंगे कि वो कितने दिन तक संभोग नहीं करना चाहिए। उसका वो हैगा, उसमें कौन सा हैगा, वो वो हैगा यही है, तो वो सात से ग्यारह दिन वाला, ठीक है। इसी अवस्था में क्या होता है वो अपन बाद में देखेंगे, बात की बात है। अभी आप ये देखिए, ठीक है। अब आता है अवस्था से, से बारह दिन तक की अवस्था है जो आर्तव अवस्थाओं के तुरंत बाद प्रारंभ होती है। इस अवस्था में अंडाशय के अंदर एक प्राथमिक जो पुटक होती है, क्या होती है, प्राथमिक जो पुटक होती है, पुटक वृद्धि करके पूर्ण विकसित ग्राफी पुटक हैगा, ये कोटक नहीं है भाई, ये पुटक हैगा, पुटक। ये ग्राफीय पुटक में क्या हो जाती है, विभक्त हो जाती है या वृद्धि करके बन जाती है। अब गर्भाशय की एंडोमेट्रियम जो ग्रंथि होती है, ग्रंथि वह अधिक रक्त आपूर्ति वाली हो जाती हैं। उस एंडोमेट्रियम ग्रंथि में अधिक ग्रंथि हो जाती है, वो, वो ग्रंथिल, ये ग्रंथि कैसी है, वो ग्रंथिल हो जाती है, ग्रंथिल, इसको ग्रंथिल हैगा, ये गलत हो गया, क्या आएगा, ग्रंथिल। एंडोमेट्रियम कैसी ग्रंथिल हो जाती है, उसमें ग्रंथियां निकल आती हैं, वह अधिक रक्त आपूर्ति वाली हो जाती है, उसमें रक्त की आपूर्ति अधिक हो जाती है ताकि भ्रूण अंतर्रोप में आसानी हो। अब क्या हो, भ्रूण का अंतर्रोप उसमें हो सके। ये अवस्था भ्रूण के अंतर्रोप यानी निषेचन के लिए ही मुक्ता मानी जाती है, ठीक है। इसमें क्या होता है वो आप देख लीजिए सर द्वारा से क्या आएगा, दस से बारह दिन तक की होती है।
इस अवस्था में अंडाशय के अंदर जो प्राथमिक पुटक होती हैं वो वृद्धि करके पूर्ण विकसित ग्राफीय प्राथमिक पुटक पूर्ण वृद्धि करके ग्राफीय पुटक में विभक्त हो जाती हैं। और जो गर्भाशय की एंडोमेट्रियम जो है वो ग्रंथियल ग्रंथिल हो जाती है, रक्त, रक्त की वृद्धि आपूर्ति बढ़ जाती है, है ना। जो रक्त की आपूर्ति है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, जिस कारण से ताकि भ्रूण का अंतर्रोप इसमें हो सके। ये अवस्था कंप्लीट हो गई। अब हम देखते हैं अंडोत्सर्ग अवस्था। इस अवस्था में क्या होता है भाई? अंडोत्सर्ग अवस्था में देखिए, अंडोत्सर्ग जो अवस्था होती है इसमें क्या होता है, तो इस अवस्था में आर्तव चक्र के मध्य में बीच बीच में लगभग चौदह से चौदहवें दिन, लगभग कितने दिन, चौदहवें दिन में ये अवस्था होती है। कौन से दिन की अवस्था होती है भाई? ये चौदहवें दिन की अवस्था होती है। ये क्वेश्चन बहुत बार बन चुका है। जो अंडोत्सर्ग होता है वो आर्तव चक्र के किस कौन से दिन पर होता है? तो वो होता है भाई चौदहवें दिन पर, ठीक है, इसको आप याद रखें। अब अब आता है वे दिन पीयूष, चौदहवें दिन पीयूष ग्रंथि के दोनों जो गोनेडोट्रोपिन्स होते हैं, कौन से, गोनेडोट्रोपिन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स जो होता है एफ एस एच। क्या होता है, एफ एस एच होता है, और ये कौन सा होता है, एल एच होती है। दोनों क्या होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। अब इनके बल में क्या आएगा, मैं क्या इस, मैं जो हार्मोन्स होते हैं अपने स्तर पर पहुंच जाते हैं, अपने जो अधिकतम स्तर होता है इनका, जो अधिकतम जो इनका चढ़ाव होता है ये वहां तक पहुंच जाती हैं। इनकी अधिकता के कारण ही अंडोत्सर्ग होता है, ठीक है। अब जो आर्तव चक्र शुरू होता है वो किसकी कमी के कारण होता है, प्रोजेस्टेरोन की कमी के कारण होता है। अधिकता में किसकी होता है, वो होता है गोनेडोट्रोपिन और ल्यूटिनाइजिंग, गोनेडोट्रोपिन जो होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स एल एच और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स होते हैं, उनके कारण ही होता है, ठीक है। स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स और जो गोनेडोट्रोपिन हार्मोन्स होती हैं उनकी में वृद्धि हो जाती है स्तर में, तब ये होती है। और यही अवस्था हम प्रोजेस्टेरोन के लिए कहें तो प्रोजेस्टेरोन का स्तर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसमें प्रोजेस्टेरोन कम होगा और ये दोनों के स्तर क्या हो जाते हैं, बढ़ जाती हैं, तब ये अवस्था होती है, ठीक है। अब आता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स का तेजी से स्रावण आर्तव चक्र के मध्य में इसका स्तर उच्चतम बिंदु तक कर देता है। अब एल एच का यह जो एल एच हार्मोन्स होता है, एल एच का यह बड़ा स्तर एल एच सर्ज, जिसे बोलते हैं एल एच सर्ज, ये अंग्रेजी वर्ड है, है जो ग्राफीय पुटक को फटने के लिए प्रेरित कर देता है। ये एल एच सर्ज होता है वो ग्राफीय पुटक को फटने के लिए प्रेरित कर देता है, जिससे क्या होता है, ग्राफीय पुटक जो होती है वो फट जाती हैं, ठीक है। फटने के लिए क्या कर देता है, ये प्रेरित कर देता है। फलस्वरूप एक जो एंड अंड जो होती है, अंड कोशिका मुक्त हो जाती है। अब इसमें अंड जो कोशिका है वो मुक्त हो जाती है। ये फॉलिकल जो क्या होता है, इसको पुटक को ग्राफी पुटक को फटने के लिए क्या कर देता है, तैयार कर देता है। तो उसमें जो अंड कोशिका होती है वो मुक्त हो जाती है, फॉलिकल के अंदर होती है, उसमें क्या होती है, वो मुक्त हो जाती है। तो अंड से कि अंडे से कि ग्राफीय पुटक के फटने से अंड का मुक्त होना अंडोत्सर्ग कहलाता है। अब उससे जो होता है ग्राफी पुटक से अंड का बाहर निकलना और उससे मुक्त होना क्या कहलाता है, अंडोत्सर्ग कहलाता है। अंडो अंडोत्सर्ग जो होता है, इसी अंडोत्सर्ग अवस्था के बाद निषेचन जो होना है अपना वो होगा, ठीक है। अब ये अवस्था होती है आर्तव चक्र की। अब आती है अपनी पीत पीत या स्त्रावी अवस्था। इसमें क्या होता है, स्त्राव हो जाता है, जिसकी हमने बारे में बात की थी। जो स्त्राव होता है इसमें क्या पस सेलें निकलती हैं और टूट फूल बाहर निकलती है योनि मार्ग से, वो ये होता है, ठीक है। अब इसमें देखेंगे जो स्त्रावी अवस्था है इसमें क्या रखा है, तो इसमें लिखा है सबसे पहले अंडोत्सर्ग प्रवस्था आएगा, ये प्रवक्ता नहीं है भाई, क्या आएगा, प्रवस्था आएगा। अंडोत्सर्ग प्रवस्था में क्या होता है कि बाद जो जो पीठ पीठ पीत, रुक जाइए, पीत बोलेंगे इसे, क्या बोलेंगे, पीत, पीठ नहीं, पीत बोलेंगे उसे, क्या बोलेंगे, पीत पर अवस्था। जो पीत की अवस्था होती है या इसे बोलते हैं एल एच जी जो होती है, प्रारंभ होती है, जैसे अंडोत्सर्ग के, के बाद बची ग्राफी पुटक पीत पिंड या कार्पस जो लुटियम होती हैं नामक संरचनाओं में बदल जाती हैं। जो अंडोत्सर्ग के बाद जो ग्राफी पुटक होती हैं, ग्राफीय जो पुटक होती हैं वो इस अवस्था में पीत पिंड, इसे क्या बोलेंगे, पीत पिंड या कार्पस लुटियम में बदल जाती हैं। जो ग्राफीय पुटक होते हैं, ग्राफीय पुटक होते हैं वो पीत पिंड या फिर कार्पस लुटियम में क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं इस अवस्था में। ग्राफीय पुटक जो ग्राफीय पुटक होते हैं, याद रखने वाला सिम्टम्स ये है, इस अवस्था में जो ग्राफीय पुटक होते हैं वो पीत पिंडक या फिर इसे बोले हम, इसके दो नाम होते हैं, पीत पिंडक या कार्पस लुटियम में ये क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। यह अवस्था 12 से 14 दिन की होती है। कितने दिन की होती है? ये 12वें दिन से लेकर 14वें दिन, यानी 12 से 13 और 14, दो दिन के बीच की ये अवस्था होती है। कितने दिन की होती है? दो दिन के बीच की अवस्था होती है, 12 से 14 दिन तक। इस पूर्व ऋतु स्राव अवस्था भी कहते हैं। इसे पूर्व ऋतु स्राव यानी कि ऋतु स्राव के पहले की अवस्था भी इसी को ही कहते हैं, ठीक है, ये आप याद रखें। अब यहाँ देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैगा, आप इसको याद रखना जरूरी समझिए। ये है कि स्त्रियों में लगभग 50 वर्ष की की जो उम्र होती है उस अवस्था तक आते आते जो आर्तव चक्र समाप्त हो जाता है। क्या हो जाता है, जैसे ही वो 50 या 45 से 50 के बीच में आती हैं तो उनमें जो आर्तव चक्र है वो समाप्त हो जाता है। ये आर्तव चक्र की अवस्था नहीं होती है, उनमें निषेचन का कोई कंडीशन ही नहीं बचती है, ठीक है।
वह अवस्था रजोनिवृत्ति कहलाती है। क्या कहलाती है? रजोनिवृत्ति। वो मतलब निवृत्त हो जाना, अपनी सेवा से निवृत्त हो जाना, रजोनिवृत्ति। यानी निवृत्ति यानी वही होती है कि सेवा निवृत्ति बोलेंगे, सेवा से निवृत्त हो जाना, रजोनिवृत्त बोलेंगे, रजो से निवृत्त हो जाना, वो रजोनिवृत्ति कहलाती है। ठीक है, मतलब उनमें आर्तव चक्र की कोई अवस्था फिर नहीं पाई जाती, उसमें आवर्त आर्तव चक्र जो होता है वो नहीं पाया जाता क्योंकि वो निवृत्त हो जाती हैं। ठीक है, इस प्रकार जब रजोदर्शन से लेकर जो रजोनिवृत्ति तक की जो अवस्था होती है ना, उसके चक्रीय रजोधर्म को सामान्य अवस्था का धोतक होता है। क्या होता है? धो, घोतक बोलते हैं इसे, घोतक बोलते हैं, घोतक होता है। ठीक है, किसका होता है वो? रजो होता है रजधर्म, रजोधर्म जो होता है ना उसी का वो घोतक होता है। मतलब दर्शन से लेकर रजोदर्शन से लेकर जिस दिन से रजदर जो आर्तव चक्र प्रारंभ हुआ उस दिन से लेकर जब ये समाप्त हुआ, जहां से जहां से ये प्रारंभ हुआ उस दिन से लेकर उस दिन से लेकर जहां पर ये पहुंचकर अंतिम अवस्था में समाप्त हो गया, वहां तक का जो टाइम होता है उसे ही हम रजोधर्म कहते हैं। उत जो उतने वर्ष का जो टाइम होता है उसे रजोधर्म कहते हैं। और रजोधर्म कितने वर्ष का होता है? कितने वर्ष का होता है? बारह की उम्र से लेकर पैंतालीस से पचास तक की उम्र तक हो सकता है ये, उसे थोड़ा बहुत पहले मान सकते हैं आप। ठीक है, अब आप यहाँ चलिए, हम आ जाते हैं फर्टिलाइजेशन पर। किस पर आएगा भाई? फर्टिलाइजेशन, निषेचन, ये तो सब जानते हैं। ठीक है, तो शुक्राणु व अंडकोशिकाओं का संलयन, हम्म, क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? जो द्विगुणित युग्मनज बनाते हैं उसे क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन उसी को बोलते हैं। ये हम बाद में पहले ही पढ़े आए कि शुक्राणु व अंडकोशिकाओं का संलयन जिसके फलस्वरूप द्विगुणित युग्मनज जाइगोट बनता है, जाइगोट बनता है, उसी को तो हम निषेचन बोलते हैं। पहले पार्ट में तो देखा था, बात है। ठीक है, युग्मक संलयन या निषेचन कहलाता है। मानव में निषेचन या निषेचन जो स्थल होता है वो अंडवाहिनी, अंडवाहिनी, वाहन नहीं है भाई, ये अंडवाहिनी हैगा। क्या हैगा? अंडवाहिनी, जिसको फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फैलोपियन ट्यूब। फैलोपियन ट्यूब यानी फैली, क्या बोलते हैं? फैलोपियन नलिका। फैलोपियन ट्यूब को क्या बोलते हैं? फैलोपियन नलिका। फैलोपियन तो उसका नाम होता है, ट्यूब या नलिका होती है। ठीक है, फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं। जो तुम्बकीय संकीर्ण पथ, जैसे इस तरह को हम क्या बोलते हैं? स्थिमत। क्या बोलते हैं? एम्पुलरी इस्थीमस जंक्शन। यहीं पर तो होता है निषेचन, ये तो दुनिया जानती है। इस बायोलॉजी के बच्चे होते हैं तो इत-, इतना तो जानते हैं कि इस यहाँ पर क्या होता है? निषेचन होता है। इसको रट लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि जो एम्पुलरी इस्थीमस जंक्शन होता है यहीं पर आकर अंड और शुक्राणुओं का निषेचन होता है, यहीं पर होता है निषेचन। ठीक है, यहीं पर निषेचन होता है। अब आप देखेंगे, आगे चलते हैं, ये थोड़ा हाईलाइट कर दिया, ठीक है, कोई नहीं, हम फिर भी कर लेंगे।
इसमें तीन चरण होते हैं। अब निषेचन में कितने चरण होते हैं भाई? तीन चरण होते हैं निषेचन में। कौन कौन से होते हैं वो देखते हैं। इसमें पहला होता है शुक्राणु का अंडे के पास आना, दूसरा होता है, पहला होता है शुक्राणु का अंडे के पास आना, और दूसरा होता है शुक्राणु, शुक्राणु का अंड को भेदन, शुक्राणु को अंड को भेदन मतलब उसका भेदता है। और जो तीसरा होता है वो होता है शुक्राणु व अंड का संलयन। ये होते हैं, इसके तीन चरण होते हैं, हमने देख लिया। इन तीनों चरणों को हम देखेंगे अभी के अभी, क्यों टेंशन ले रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं पहले से। पहला क्या आएगा? शुक्राणु का अंड के पास पहुंचना। ये पहुंचने की क्रिया होती है। इसमें क्या होता है, उसके पास पहुंचता है, ठीक है। तो जो संभोग होता है, ये क्रिया होती है एक। संभोग के समय पुरुष द्वारा शिश्न के माध्यम से स्त्री की योनि में वीर्य स्खलित कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? वीर्य स्खलित कर दिया जाता है, सभी जानते हैं, कर दिया जाता है। यह प्रक्रिया वीर्य सेचन कहलाती है। ये जो क्रिया होती है योनि मार्ग में जो वीर्य को स्खलित करने की ये क्रिया क्या कहलाती है? निषेचन कहलाती है। क्या कहलाती है? वीर्य सेचन, सॉरी क्या कहलाती है? वीर्य सेचन कहलाती है। ये गलती हो गई हमसे, वीर्य सेचन कहलाती है। तो इस स्खलित वीर्य में बहुत बड़ी संख्या में स्पर्म होते हैं, स्पर्म होते हैं ना, बहुत बड़ी संख्या में होती हैं इसमें, बहुत ज़्यादा, हजारों लाखों की संख्या में, ठीक है। ताकि कम से कम कुछ सक्रिय, जो सक्रिय होते हैं, क्रियाशील बोलेंगे जिन्हें, सक्रिय शुक्राणु का स्त्री की अंडवाहिनी तक पहुंचना सुनिश्चित हो सके। इसमें से कुछ लोग जो होते हैं वो तो नष्ट हो जाते हैं, अब इसमें जो स्ट्रांग होते हैं, मजबूत होते हैं, वही पहुंच पाते हैं अंड तक, ठीक है। जिससे आप सबका या हम, हम खुद को ले सकते हैं, मैं सबका जन्म हुआ वो क्या स्ट्रांग था, इसलिए आप आपको कभी कमज़ोर ना समझें, क्योंकि आप एक, आप हज़ारों में से एक बनते ही चले आए हैं शुरू से। वहाँ भी आपका हज़ारों में आप एक थे, यहाँ भी आप हज़ारों में एक बन सकते हैं, ठीक है। वहाँ भी आप हज़ारों में से एक ही थे जो कोशिश कर आगे बढ़ते चले आए और क्रिया की सारी, और आप यहाँ तक हैं, ठीक है।
स्खलित वीर्य में बहुत बड़ी संख्या में होती हैं, ये तो हमने कर लिया, ये हमने कर लिया। अब आप यहाँ देखिए, ये है मज़ेदार, क्या है इसमें, इसमें ये देखना है हमें, कुछ नहीं देखना। इसमें ये जो है वो क्या है, फैलोपियन ट्यूब। हमने ये पिछले लेक्चर में सारा का सारा वर्णन दे दिया है, अब वहाँ जाइए। क्या है ये फैलोपियन ट्यूब, ये है फिम्बरी। क्या है ये फिम्बरी, उंगलियों के समान क्या होती हैं ये, फिम्बरी होती हैं। जो उंगलियों के समान जो उभार हैं, ये उभार क्या होते हैं, फिम्बरी होते हैं। जब ये अंडाशय से अंड जो जब पीत जो ग्राफी पुटक फटते हैं, जब ग्राफीय पुटक फटते हैं तो उनसे अंड मुक्त होता है। तो वो अंडाशय से अंड जो ग्राफीय पुटक फटने के कारण जो बाहर आता है, तब उसे फिम्बरी जो होती हैं ये अंगुलियों के समान संरचना होती हैं। जैसे हमारा अंगुलियों वाला ये ढांचा होता है ना, ये उसको जकड़ लेता है। हम किसी चीज़ को बॉल को पकड़ सकते हैं ना इस प्रकार से, उसी प्रकार से ये अंगुलियों वाला ढांचा अंडाणु को क्या कर लेता है, पकड़ लेता है। इस टाइप से ये अंडाणु है। मान लीजिए ये अंडाणु यहाँ से मुक्त होता हुआ गया, तब ये इसको ऐसा पकड़कर अंदर डाल देता है। और ये यहाँ से जो फैलोपियन नलिका का जो एम्पुलरी इस्थमस जो संकीर्ण पथ होता है वहाँ तक पहुँचा देता है। यहाँ से जो योनि मार्ग है, जब यहाँ से ये देखिए इसमें दिया है जी, ये संरचनाएं छोटे छोटे से, ये क्या हैं, ये शुक्राणु हैं। जब यहाँ से ये योनि मार्ग में यहाँ, यहाँ पर वीर को स्खलित किया जाता है, यहाँ से ये खुद यहाँ इस रास्ते पर चलता है, कुछ इस तरफ कुछ इस तरफ, यहाँ से जाता है और एक सिर्फ एक अंड द्वारा इसका क्या होता है, इसका जो है वो निषेचन हो जाता है, वो यहाँ पर होता है। फैलोपियन जो न्यूब हो, जो ट्यूब होती है उसके एम्पुलरी इस्थमस भाग में, ठीक है। अब यहाँ से ये तो होता है गर्भाशय, ठीक है, वो यहाँ गर्भ में आ जाता है, फिर बाद में ये योनि होती है, यहाँ से प्रवेश करते हैं स्पर्म, ठीक है, यहाँ शुक्राणु हैं, ये जा रहे हैं, ये सारे शुक्राणु हैं, ठीक है, ये अंडाशय हो गया, ठीक है, ये अंड हो गया। अब इसमें देखिए हम क्या बता रहे हैं कि ये जो संरचना है, जो सारी की सारी संरचनाएं जो हैं वो ये संरचनाएं क्या हैं, ये हैं शुक्राणु, ठीक है, इस तरफ जा रहे हैं, ये इस तरफ जा रहे हैं, ये क्या हैं, शुक्राणु हैं, ठीक है। अब इतना जो भाग होता है ये कौन सा भाग होता है, ये योनि द्वार का भाग होता है। यहाँ से शिश्न के रूप में जो यहाँ से स्पर्म छोड़ दिए जाते हैं, तब यहाँ से इस तरफ को कुछ इस तरफ को ये इस टाइप से चलते जाते हैं। अब यहाँ जाकर इसमें स्त्री जो होता है ये यहाँ पर इनका क्या होता है, निषेचन होता है संकीर्ण पथ पर, ठीक है, यहाँ इनका क्या होता है, निषेचन होता है। और फिर पुनः ये कहाँ जाते हैं, गर्भाशय में आ जाते हैं, जहाँ पर भ्रूण का पूरा परिपक्वन होता है, ठीक है।
ये तो हो गया। जो इसमें क्या है, शुक्राणुओं का अंड के पास तक पहुंचने की क्रिया दी गई है। यहाँ से इस रास्ते से ये चलते चलते यहाँ तक पहुंच जाती हैं, ये इसमें क्रिया दी गई है, ठीक है। अब हम जाते हैं स्त्री द्वारा जो अंडोत्सर्ग की प्रक्रिया में अंड मुक्त किया जाता है, जो अंडवाहिनी के कीपक में कुछ पहुंच जाता है। तो अंड जो अंड होती है, अंडवाहिनी की आंतरिक स्तर पर पक्ष्माभी पाई जाती हैं, जो उंगलियों के समान संरचना, फिमरी फिमरी फिमरी, वो फिमरी पाई जाती हैं, जो अंड की गर्भाशय की ओर गति को सुनिश्चित करती हैं। यह अंड धीरे धीरे एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन तक पहुंच जाता है। चल, जो शुक्राणु तेजी से जो तैरते हैं, तैरने में बहुत तेज होते हैं शुक्राणु, ठीक है, तैरते हुए वह गर्भाशय ग्रीवा के रास्ते गर्भाशय में प्रवेश कर अंत में एम्पुलरी जो इस्थमस जंक्शन होता है वहां तक पहुंच जाते हैं। तो हमने ये सारा पहला ही समझा दिया है डायग्राम के माध्यम से, वहां पर पहुंचकर क्या होता है, निषेचन हो जाता है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं शुक्राणु द्वारा अंड का भेदन। अभी तो वहाँ तक पहुँचे हैं, अभी निषेचन हमने तो उसमें करा दिया, लेकिन यह निषेचन नहीं हुआ। वहाँ पर क्या हुआ, सिर्फ वो अंड वहाँ अंड तक पहुँचे हैं, उसमें क्या हुआ, उसका भेदन नहीं हुआ। भेदन के लिए जो शुक्राणु का जो एक्रोसोम भाग होता है, जो नुकीला वाला भाग होता है, जो एक्रोसोम भाग होता है, जो नुकीला वाला भाग होता है, ये मान लीजिए क्या हो रहा है भाई, अच्छा ये है, ठीक है, हम ये वाला भाग, रुक जाइए आप, ये मान लीजिए एक स्पर्म बना रहे हैं हम, गलती हो रही है, चलिए स्पर्म बना रहे हैं हम, ये इसकी पुच्छ हो गई, ठीक है। ये हमने स्पर्म का डायग्राम बना दिया। अब हम इसको देखेंगे। अब इसमें ये वाला भाग होता है, इसको हम बोलते हैं एक्रोसोम। ये वाला भाग क्या होता है, एक्रोसोम होता है, जो हमने आगे वाला सेशन लिया था, इससे पूर्व पहले वाला, उसमें हमने सारा डायग्राम बता दिया था। ये होता है, क्या होता है, ये सेंट्रोसोम्स होते हैं, ये ये होती है सेंट्रोसोम्स, ये होती है पुच्छ, ये तो हो गई पुच्छ। ये होता है मध्य भाग में क्या होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, ये होते हैं सारे सारे, ठीक है। अब हम इसको देखेंगे, इसको मिटाया हमने, इसको मिटाया, इसको मिटाया, ये सारे के सारे को मिटाते चलेंगे, रुक जाइए, क्योंकि हमको इसके बारे में वर्णन करना है।
ठीक है, ये तो हो गया भाई। अब इसमें देखना क्या है, ये देखना है, ये एक्रोसोम वाला भाग ये होता है, ये नुकीला भाग होता है, अंडवेदन में इतने ही भाग का कार्य होता है, बस इतना। अब ये वाला भाग था, ये इतने भाग का कार्य कहाँ होता है, अंड तक पहुँचने की क्रिया में इतने भाग का कार्य होता है। ये तेजी से ऐसे ऐसे जो इस टाइप से गति करते हुए, तेजी से ऐसे इस टाइप से, इस टाइप से, इस टाइप से तेजी से गति करते हुए ये पूंछ को मटकाते हुए कहाँ तक पहुँच जाते हैं, पूंछ टूट गई, अच्छा चलिए ठीक है, ठीक है, पुच्छ को मटकाते हुए ये पहुँच जाते हैं वहाँ तक। ये तो पहला वाला भाग हो गया, कौन सा हो गया, पहला भाग, जिसमें पुच्छ को ये मटकाते हुए पहुँच जाते हैं, तो इसे पहुँचने की बात हो गई। अब दूसरा भाग कहाँ कार्य करेगा, दूसरे वर्णन में ये कार्य करेगा ये वाला भाग, वो क्या करेगा, उसको उसमें प्रवेश के लिए भेज देगा। ठीक है, प्रवेश के लिए ये भेज देगा उसको, उसमें उसको क्या कर देगा, जो अंडे के बाहर वाला आवरण होता है उसको गला देता है और उसमें खुद प्रवेश कर जाता है। अब इस पुच्छ को चलने के लिए ये ऊर्जा प्रदान करता है, ये तो हमने कल देख लिया था। अब क्या हुआ, वहाँ तक तो पहुँच गया, लेकिन अभी उनका क्या नहीं हुआ, संलयन नहीं हुआ वहाँ पर, वो तीसरी अवस्था में होगा। ठीक है, तो क्या होता है, तो एक्रोसोम द्वारा कुछ जो नयन पदार्थों, जो उसमें पदार्थ होते हैं, कुछ पदार्थ होते हैं, पदार्थों का जो स्रावण किया जाता है, इसके द्वारा कुछ जो पदार्थ होते हैं, कुछ पदार्थ होते हैं उनका स्रावण किया जाता है, जिससे स्पर्म जो लाइसिस कहते हैं, इसे स्पर्म लाइसिस कहती हैं। इसमें लयनकारी हैगा, ये लयनकारी, लयनकारी पदार्थों का क्या किया जाता है, स्रावण किया जाता है। ये लयनकारी एंजाइम जो इसे हम हाइलुरोनिडेज जो होता है, ये एंजाइम होता है, इसी एंजाइम का स्राव होता है एक्रोसोम के द्वारा, इसी एंजाइम का स्राव होता है एक्रोसोम के द्वारा, ये एंजाइम स्रावित होता है एक्रोसोम के द्वारा। किस द्वारा होता है ये, एक्रोसोम। ठीक है, ये एंजाइम जो है वो एक्रोसोम द्वारा स्रावित होता है। अब ये एंजाइम द्वारा स्रावित हुआ है एक्रोसोम द्वारा, तो कोरोना जो रेडिएटा होती है, अंडाणु का जो बाहर वाला भाग, कोरोना, कोरोना रेडिएटा, जिसको हमने अभी बात की है, कोरोना वायरस नहीं है बेटा, ये कोरोना रेडिएटा आएगा। क्या आएगा, कोरोना रेडिएटा, ये वाला भाग होता है ना, ये बाह्य भाग है, इसी को ये एक्रोसोम गला देता है और अंदर प्रवेश कर जाता है। ठीक है, ये तो हो गया। अब हम देखेंगे, ये देखिए इसका डायग्राम दिया है, पूरा फिल किया है हमने। ये होता है कोरोना रेडिएटा, कहाँ है, ये है जोना पेलुसिडा, इसका ये वाला भाग होता है, ये होता है कोरोना रेडिएटा। ये देखिए कोरोना रेडिएटा ये वाला भाग होता है। अब ये शुक्राणु आते हैं और इसको भेद कर इसमें अंदर चले जाते हैं, उसको बोलते हैं केंद्रक संलयन। वो अंगली अवस्था है, इनके केंद्रकों का संलयन हो जाता है, वो अंगली अवस्था थी, वो हमको आप बाद में देखनी है। तो इसको आपने फिल कर लिया, ये अच्छा है, इसको डायग्राम को देख लीजिए आप। ठीक है, अब यहाँ जाते हैं हम शुक्राणु अंडाणु केंद्रकों का संलयन, ये तीसरी अवस्था थी और आखिरी अवस्था थी, इसमें संलयन हो जाता है। देखो एक जो एंड, जो एंड हम्म कुछ गलत लिखा है यहाँ, एंड मैन गलत है, शुक्राणु व प्रवेश द्वितीयक अंड, कंठक नहीं है अंडक हैगा ये, अंडक को अर्धसूत्री विभाजन दो पूर्ण करने हेतु प्रेरित करता है। दो अर्धसूत्री विभाजन करने हेतु क्या करता है, पूर्ण करने हेतु प्रेरित करता है। अब द्वितीयक अंड जो होता है, द्वितीयक अंड आज के इस विभाजन में, आज के नहीं होता बेटा, ये गलत है लिखा है, देख लीजिए इसे, ये गलत हैगा कि इस विभाजन से एक आगुणित डिंबाणु, डिंबाणु या प्रसु अर्थ अर्थात क्या आएगा, जो वास्तविक मादा युग्मक होता है, वास्तविक क्या होता है, मादा युग्मक तथा एक लघु द्वितीयक ध्रुवीय काय, क्या होता है, ये ध्रुवीय काय होता है, ध्रुवीय काय का निर्माण करता है। अब शीघ्र ही जो डिंबाणु प्रसु हैं शुक्राणुओं के केंद्रक के सल के केंद्रक कला को आ, आ, जो होता है संलयित, अपघटित, अपघटित हैगा ये, क्या आएगा, अप, अपगणित नहीं है ये बेटा, अपघटित, अपघटित हो जाती है, उसको क्या कर देता है, वो तोड़ देता है, हमने बताया था, उसको काट गला देता है। तो वह <clears throat> दोनों संलयित होकर एक जाइगोट का निर्माण कर लेती हैं। क्या बना लेती हैं, एक जाइगोट का निर्माण कर देती हैं, युग्मनज बना देती हैं, ठीक है। और जो द्वितीयक ध्रुविकाय थे वो निषेचन होने के बाद समाप्त हो जाते हैं। द्वितीयक ध्रुविकाय कब समाप्त होते हैं, क्वेश्चन ये भी बनता है। द्वितीयक ध्रुविकाय समाप्त हो जाते हैं निषेचन पूर्ण होने पर, द्वितीयक ध्रुविकाय क्या होती हैं, समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। ये तो हो गया। अब ये देखिए लिंग निर्धारण, सेक्स डिटर्मिनेशन, सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है लिंग निर्धारण, आप क्लास सिक्स, सिक्स से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, आप सब जानते हैं इसके बारे में, इसलिए हमने थोड़ा सा इसका लिया है, आप लिख सकते हैं इसमें क्या होता है। मनुष्य जो होता है उसमें कितने होते हैं, छियालीस गुणसूत्र होते हैं, इस टाइप से लिखेंगे आप, छियालीस गुणसूत्र होते हैं, है ना, जिसमें से जो कितने होते हैं, छियालीस गुणसूत्र होते हैं उस, और कितने जोड़े होते हैं, तेईस जोड़े, हाँ, तो उसमें बाईस जोड़े जो होते हैं कैसे होते हैं वो, अक्रोस ऑटोसोमल होते हैं, मतलब समान होते हैं, ठीक है, कैसे होते हैं, कैसे होते हैं वो, हाँ समान होते हैं, वो कैसे होते हैं, समान होते हैं, ठीक है, वही तो समान होते हैं। अब इसमें से जो एक्स और पुरुष में कौन से होते हैं, एक्स वाई होते हैं, और मादा में क्या होते हैं, हाँ एक्स एक्स होते हैं, ठीक है, एक्स एक्स होते हैं। अब ये क्या करते हैं, इनका जो संलयन होता है, तो अब उस संलयन में ये देखिए, हम देखते हैं एक्स वाई एक्स एक्स, इसमें से इसका भाग लेगा एक एक्स एक वाई, एक्स लेगा एक्स लेगा, इनको हम एक डिब्बे में फील करेंगे, रुक जाइए अभी, इसका मिट गया, कोई नहीं कोई नहीं, हम बना देंगे। ये हो गया एक्स। अब देखिए आप, ये होते हैं ओ माय गॉड, एक हो गया ये, एक हो गया ये, एक हो गया ये, एक हो गया ये। अब ये हो गए चार प्रकार के। अब इनमें से कैसे होता है निषेचन वो देखेंगे, कैसे होता है युग्मन। ये देखिए, इसका आएगा एक एक्स, ये एक्स, इसका रहा एक, एक इसका एक्स और एक इसका एक्स, तो ये एक्स एक्स हो गए, ये बनी पुत्री। अब इसका एक एक्स, इसका एक वाई, ये एक्स वाई हो गए, ये बना पुत्र। ये इसका वाई, इसका एक्स, तो क्या हो गए एक्स वाई हो गए, ये बना पुत्र। इसका एक्स, देखो एक्स एक्स क्या हो गया, एक्स पुत्री, एक्स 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 हैगा ये भी, एक्स एक्स क्या हो गया, ये ये भी पुत्री, ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, तो क्या हो गया ये, ये हो गया पुत्र, ये हो गया वाई, ये एक्स, क्या हो गया एक्स वाई, ये भी पुत्र हो गए। तो इससे दो पुत्र बनते हैं और दो पुत्री, ये हमें समझ में आ रहा है। मतलब पचास परसेंट चांस होते हैं पुत्र के और पचास परसेंट जो चांस होते हैं वो होते हैं पुत्री के, एक सामान्य युग्मन की स्थिति में। ठीक है, सामान्य युग्मन स्थिति होती है ये। अब इसमें हम किसी प्रकार की वंशागति नहीं देख रहे हैं, जैसे अपन प्रभाविता प्रभाविता वो कुछ नहीं देख रहे हैं, हमने सामान देख रहे हैं। ठीक है, ऐसा होता है इसमें। तो आप इस डायग्राम्स को देख लीजिए वहाँ पर, और हैं आप इसको एन सी ई आर टी से देख लीजिए, आप याद कर लीजिए। तो ये देखिए आखिरी में हमारे ये चैनल का जो लोगो आ रहा है, आप इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ठीक है, धन्यवाद।